तो गाइस mechanical property of fluids में कौन से पांच ऐसे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है जो हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो चीजें इसके अंदर मैं बताने वाला हूँ। देखो गाइस, हम इतने दिनों से अब कंटिन्यू काम कर रहे हैं, हम देख रहे हैं स्टार्टिंग में रिस्पॉन्स बहुत अच्छा था, अब धीरे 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 क्या होता है, जब चीजें डेली आने लगती है ना तो भाई इसकी कदर थोड़ी कम हो जाती है। तो मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि यार सामने से रिस्पॉन्स दिखाओ, क्योंकि हम भी आपकी तरह ही है और हमें भी आपका रिएक्शन जब मिलता है ना तो हमें बहुत अच्छा लगता है। इसलिए भाई, इसीलिए तो मैं यह टारगेट देता हूँ कि वन के लाइक फाइव हंड्रेड कमेंट का, जिससे मैं देखता हूँ तो मुझे मजा आता है कि यार बच्चे भी बहुत एक्साइटेड है और बहुत सारी चीजें हमसे चाहते हैं। नहीं तो अगर सामने से रिएक्शन नहीं आता तो हमें लगता है यार हम क्यों इन बच्चों के लिए कर रहे हैं, हम दूसरे बच्चों के लिए करते हैं जिनको ज़्यादा से ज़्यादा इंजीनियरिंग, बीएससी, टेंथ वाले बच्चे, इलेवंथ वाले बच्चे, नाइन्थ वाले बच्चे, उनके लिए करते हैं, ऑफलाइन वाले बच्चों के लिए करते हैं। तो गाइज अगर हम आपके लिए कर रहे हैं तो आपका भी हक उतना ही बनता है कि आप पूरी तरह से दिखाओ और अपना पूरा सपोर्ट दिखाओ। तो mechanical property of fluids top five most important जो डेरिवेशन है, अगर मैं पहले बात करूं तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आप सभी को पता है कि हम लोग एक्सेस प्रेशर वाला, inside pressure minus outside pressure, जो मैंने अपने डेरिवेशन में खुद बताया हुआ है और वो डेरिवेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं। और सभी मतलब जो वो आप जाके वहां पढ़ोगे ना यार, वन शॉट भी बनाया मैंने, वो पढ़ लोगे ना, बोलोगे सर क्या ही चैप्टर था सर, मैं तो ये देखूंगा ही नहीं इंपॉर्टेंट है, मैं तो पूरा ही पढ़ के जाऊंगा सर, तो वो देखोगे ना तो आपको मजा आ जाएगा। इसके बाद guys relation between surface tension और सरफेस एनर्जी, इसके बाद कैपिलरी राइज वाला जिसके अंदर हम हाइट एच निकालते थे, इसके बाद मॉलिक्यूलर, जो हमारा मॉलिक्यूलर थ्योरी वाला जो कॉन्सेप्ट था वो बहुत सिंपल है, उसको मैंने बहुत सिंपल तरीके से समझा है। इसके बाद टर्मिनल वेलोसिटी, ये अपने को पांच डेरिवेशन, कुछ करो ना करो, ये पांच डेरिवेशन इस चैप्टर के हमें करके तो करके ही जाना है गाइस, समझ में आ रहा है? तो अगर और भी कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट करके मुझसे पूछो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।